C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा-5 की हिंदी की पाठ्य पुस्तक रिमझिम भाग 5 का चौथा पाठ नन्हा फनकार, पृष्ठ संख्या 33 से 40 तक। पृष्ठ 33।
नन्हा फनकार।
वह लड़का एक चौकोर लाल पत्थर के पास बैठ गया। उसने जल्दी जल्दी कोई प्रार्थना बुदबुदाई और छेनी हथौड़ा उठाकर अपने काम में जुट गया।
कुछ दिन पहले ही उसने इस पत्थर पर घंटियों की कतारें और कड़ियाँ उकेरना शुरू किया था। लड़के ने एक अधबनी अधूरी घंटी पर छेनी की नोक टिकाई और सावधानीपूर्वक हथौड़े से घंटी पर नक्काशी करने में जुट गया।
हथौड़े के वार से पत्थर पर जो कटाव उभरता, उससे पत्थर की किरचें छितरा जाती और वो आँखें सिकोड़ लेता। साथ-साथ धीमी आवाज में वो कुछ गुनगुनाने भी लगता। उसके चारों ओर दूसरे संगतराश भी अपने अपने काम में डूबे हुए थे।
केशव दस साल का था और अभी अपना काम सीख ही रहा था। पिता के एक बार करके दिखा देने पर वह सीधी लकीरों वाले और घुमावदार डिजाइन उकेर सकता था। अब तक उसने नक्काशी का जो भी काम किया था, उनमें से इन घंटियों को बनाना ही सबसे ज्यादा मुश्किल था। केशव जानता था कि एक दिन ऐसा जरूर आएगा जब वह बहुत बारीक जालियाँ, महीन नफीस बेलबूटे, कमल के फूल, लहराते हुए सांप और इठलाकर चलते हुए घोड़े, ये सब पत्थर पर उकेर पाएगा, ठीक उसी तरह जैसे उसके पिता बनाते हैं।
कई साल पहले जब वो पैदा भी नहीं हुआ था, उसके माता-पिता गुजरात से आगरा आकर बस गए थे। बादशाह अकबर उस वक्त आगरे का किला बनवा रहे थे और केशव के पिता को यहीं काम मिल गया।
पृष्ठ संख्या चौंतीस।
केशव का जन्म भी आगरे में ही हुआ था। उसे गुजरात के पुश्तैनी गाँव जाने का तो कभी मौका ही नहीं मिला। आगरे की गलियाँ और अब सीकरी, बस यही उसका घर था।
चारों ओर हो रही छेनी हथौड़ों की ठक ठक खड़खड़ के बीच केशव को किसी के कदमों की आहट भी न सुनाई पड़ी, इसलिए अचानक कानों में एक आवाज पड़ने पर वह चौंक गया।
माशाअल्लाह, ये घंटियाँ कितनी सुंदर हैं, तुमने खुद बनाई हैं?
पीछे मुड़कर केशव ने आँखें उठाईं तो उसे एक आदमी दिखा।
बेशक, मैंने ही ये घंटियाँ बनाई हैं। क्या मैं आपको पत्थरों पर नक्काशी करता नज़र नहीं आ रहा? देखते नहीं? मैं ही पत्थर को तराश रहा हूँ।
केशव ने बड़ी तलखी से जवाब दिया।
<laughs> दिखता तो है, पर तुम इतने छोटे लगते हो ना।
वह आदमी हँसते हुए बोला।
मैं दस साल का हूँ। दस? अच्छा।
वह आदमी पास पड़े पत्थर पर बैठते हुए बोला।
तब तो काफ़ी बड़े हो। मैंने भी तेरह साल की उम्र में एक लड़ाई में हिस्सा लिया था।
अब केशव उस आदमी को अच्छी तरह देख पा रहा था। उसकी उम्र रही होगी तीस से ऊपर, कद मंझोला था। वह सफ़ेद अंगरखा और पाजामा पहने हुए था। उसके लंबे बाल गहरे लाल रंग की पगड़ी में अच्छी तरह से ढके हुए थे।
लगता है कोई बहुत बड़ा आदमी है।
केशव ने उस आदमी के गले में पड़ी बड़े बड़े मोतियों की माला और उंगलियों की अंगूठियों को देखते हुए सोचा।
तीखी नाक बड़ी बड़ी आँखें, होठों को ढकते हुए नीचे की तरफ़ आती घनी मूछें।
केशव उस आदमी के व्यक्तित्व का मुआयना कर ही रहा था कि तभी उस आदमी ने एक नक्काशी की तरफ़ इशारा करते हुए कहा,
इस लड़ी में अभी काफ़ी काम बाकी है।
इससे पहले कि केशव कोई जवाब देता, उसने किसी के तेज़ी से दौड़कर आने की आवाज़ सुनी। पृष्ठ संख्या पैंतीस। यह और कोई नहीं, महल का पहरेदार था।
हुजूर माफ़ करें, मुझे आपके आने का पता ही नहीं चला।
हांफते हुए उसने कहा। फिर वह मुड़कर भौचक से खड़े केशव को घूरते हुए बोला,
बेवकूफ़, खड़ा हो। हुजूर आला के सामने बैठने की जुर्रत कैसी की तूने? झुककर सलाम कर इन्हें।
अब केशव का माथा ठनका। उसे कुछ कुछ समझ आ रहा था। बदहवासी में छेनी हाथ से छूटकर नीचे गिरी और वो जल्दी से उठकर खड़ा हो गया।
अरे, ये कहीं बादशाह अकबर तो नहीं?
यह ख्याल आते ही उसने झुककर सलाम किया और खरगोश की सी कातर नज़रों से अकबर को देखने लगा। अकबर को पहरेदार की यह दखलंदाजी भली न लगी। उन्होंने खींचकर पहरेदार को वहाँ से जाने का इशारा करते हुए कहा,
ठीक है सिपाही, कुछ देर के लिए हमें अकेला छोड़ दो।
पहरेदार तो चला गया, मगर केशव असमंजस में था कि उसे क्या करना चाहिए। वापस अपना नक्काशी का काम शुरू करे या बादशाह के हुक्म के इंतज़ार में खड़ा रहे। दिल तो उसका अभी भी धक धक कर रहा था। हाँ, पर अब वह डरा हुआ नहीं था, क्योंकि अकबर प्यार से उसे देखते हुए मुस्कुरा रहे थे।
पृष्ठ छत्तीस।
तुम्हारा नाम क्या है?
अकबर ने नरम आवाज़ में पूछा।
केशव।
उसने नपा तुला जवाब दिया।
केशव, क्या तुम मुझे नक्काशी करना सिखाओगे?
उलझन में पड़े केशव ने तुरंत सिर हिला दिया।
तब तो तुम्हें मेरे लिए हथौड़े और छेनी का भी इंतज़ाम करना होगा।
केशव फुर्ती से अपने पिता के पास भागा गया और उनका छेनी हथौड़ा उठाकर उल्टे पाँव लौट आया। दोस्ताना अंदाज में अकबर केशव के पास ज़मीन पर बैठ गए और पास में पड़े पत्थर को खींचते हुए बोले,
ठीक है, अब बताओ कि मुझे क्या करना है।
केशव ने संदेह भरी नज़रों से अकबर की ओर देखा।
हुजूर आ, क्या आप ये सब करेंगे? क्यों नहीं? मुझे तो विश्वास है कि मैं सीख ही लूँगा। नहीं नहीं, मेरा मतलब ये नहीं था। मैं,
केशव सकपका गया।
दरअसल मैं कहना चाहता था कि आप इतने बड़े बादशाह हैं, ये ठीक नहीं लगता।
उसने कुछ अनमने भाव से कहा। अकबर हंसकर बोले,
अच्छा लेकिन पिछले हफ़्ते तो मैंने मिट्टी से भरी डलिया ढोने में किसी की मदद की थी। क्या ये काम उससे भी ज़्यादा मुश्किल है?
केशव अभी भी असमंजस की स्थिति में था। वह अकबर के पास बैठ गया और उन्हें छेनी पकड़ने का सही तरीका सिखाने लगा। फिर जैसे कि केशव के पिता ने उसे सिखाया था, उसने कोयले के टुकड़े से पत्थर पर लकीरें खींचकर एक आसान सा नमूना बनाया और गंभीरता से कहा,
देखिए, सिर्फ़ इन्हीं लकीरों को बहुत ध्यान से तराशना है।
अकबर ने पत्थर पर छेनी रखी और ज़ोर से हथौड़े से वार किया, जिससे कटाव ज़्यादा गहरा हो गया।
अरे अरे, नहीं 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 नहीं।
केशव ने तुरंत गलती पकड़ी।
हथौड़े को आहिस्ता से मारना है, ऐसे।
उसने करके दिखाया।
और हाँ, अपनी आँखें थोड़ी मीच कर रखें, वरना किरचें उड़कर आँखों में चली जाएँगी।
अकबर मुस्कुराए।
जी हुजूर।
पृष्ठ संख्या सैंतीस। जवाब में केशव भी मुस्कुरा उठा। वह लगभग भूल ही गया था कि उसकी बगल में बैठा यह व्यक्ति हिंदुस्तान का बादशाह है। एक अनाड़ी से वयस्क पर अपने काम की धाक जमाने में उसे मज़ा आ रहा था। वह बड़े ध्यान से देख रहा था कि अकबर किस तरह लकीरों को उकेर रहे हैं। बादशाह से जरा सी भी चूक हो जाने पर फ़ौरन उसकी त्योरियाँ चढ़ जाती। काम करते करते अकबर पूछ बैठे
केशव, सही नहीं है क्या?
और केशव सिर हिलाकर अपनी असहमति जता देता। अकबर इत्मीनान से बैठ गए और केशव को काम करता हुआ देखने लगे। अपने काम में खोए हुए उन दोनों को इस बात का एहसास ही नहीं हुआ कि आसपास मौजूद दूसरे संगतराश उन्हें बड़े कौतूहल से देख रहे हैं। अकबर ने गौर किया कि केशव पत्थर पर बने नमूनों को ही नहीं तराश रहा था, बल्कि अपनी तरफ़ से भी उनमें कुछ जोड़ रहा था, जिससे वे डिज़ाइन ज़्यादा खूबसूरत लग रहे थे।
लड़के के काम करने के अंदाज को देखकर अकबर ने धीमे से कहा,
केशव, देखना एक दिन तुम बड़े फनकार बनोगे। हो सकता है एक दिन तुम मेरे कारखाने में काम करो। कारखाना? कैसा कारखाना? बस एक बार ये महल तैयार हो जाए और लोग आगरा से आकर यहाँ रहने लगे, तब मैं कारखाने बनवाऊँगा। इन कारखानों में मेरी सल्तनत के सबसे बढ़िया फनकार और शिल्पकार काम करेंगे। चित्र बनाने वाले कलाकार, गलीचों के बुनकर, संगतराश, पत्थर और लकड़ी पर नक्काशी करने वाले शिल्पकार सभी वहाँ काम करेंगे।
केशव का चेहरा चमक उठा। वह मुस्कुराते हुए बोला,
मैं वहाँ ज़रूर काम करना चाहूँगा।
पृष्ठ संख्या अड़तीस। अकबर उठ खड़े हुए। जाते हुए बड़े प्यार से केशव का कंधा थपथपाया और कहा,
अच्छा बेटा, अपना काम जारी रखो। हुजूर, क्या आप दोबारा आएँगे?
केशव ने बड़ी उत्सुकता से पूछा।
मैं ज़रूर आऊँगा केशव।
फिर तो पूरे दिन संग तराशों के बीच केशव की धूम मची रही। वह बार बार बादशाह से हुई अपनी मुलाकात सबको सुनाता रहा। रात हो चली थी। केशव बहुत थका हुआ था, पर आँखों में नींद कहाँ? वह धीरे से अपने पिता के बिस्तर में घुस गया। पिता ने मुस्कुराकर कहा,
तुम तो अभी से इतने प्रसिद्ध हो गए हो। बादशाह सलामत ने कहा है, एक दिन मैं बहुत बड़ा कलाकार बनूँगा।
अपने सिर को पिता की बाहों के सहारे टिकाकर केशव धीरे से बोला।
हमारे बादशाह बहुत ही नेक इंसान हैं। बिल्कुल सही।
पिता ने कहा, कुछ सोचकर केशव ने पूछा।
बाबा, एक बात बताओ, बादशाह के पास आगरा में एक से बढ़कर एक खूबसूरत महल हैं, फिर वे सीकरी में यह शहर क्यों बनवा रहे हैं?
पिता ने कुछ याद करते हुए बताना शुरू किया।
हाँ बेटा, बादशाह का आगरा बहुत सुंदर शहर है, पर सीकरी में नया शहर बनवाने का भी एक खास कारण है। मैंने सुना है कि जब बादशाह अकबर की कोई संतान नहीं थी, इस वजह से वो हर वक्त परेशान रहते थे। वे बहुत से साधु संतों और फकीरों के पास गए। भटकते भटकते बादशाह ख्वाजा सलीम चिश्ती के पास सीकरी आए।
उन्होंने ही बादशाह को बताया कि उनके एक नहीं तीन तीन संतानें होंगी। शहजादा सलीम, मुराद और दनियाल।
केशव ने चहकते हुए कहा।
बिल्कुल सही। तब बादशाह ने ख्वाजा सलीम चिश्ती के सम्मान में सीकरी में नगर बसाने का फैसला किया था।
केशव ने कहा।
अच्छा, अब समझा। इसीलिए बादशाह अकबर ने अपने बेटे का नाम सलीम रखा है। हाँ, और इसी कारण हम यहाँ एक नए शहर के लिए पत्थरों को तराश रहे हैं। हम्म।
केशव उनींदी आवाज़ में बोला। पिताजी ने देखा कि उनका लाडला बेटा सो गया है। पृष्ठ संख्या उनतालीस।
अभ्यास।
केशव की घंटियाँ। एक,
माशाअल्लाह, ये घंटियाँ कितनी सुंदर हैं। तुमने खुद बनाई हैं।
बादशाह अकबर ने यह बात किस लिए कही होगी?
क, केशव के काम की तारीफ़ में।
ख, यह जानने के लिए कि घंटियाँ कितनी सुंदर हैं।
ग, केशव से बातचीत शुरू करने के लिए।
घ, घंटियाँ किसने बनाई यह जानने के लिए।
य, क्योंकि उन्हें यकीन नहीं था कि दस साल का बच्चा केशव इतनी सुंदर घंटियाँ बना सकता है।
च, कोई और कारण जो तुम्हें ठीक लगता हो।
दो, केशव पत्थर पर घंटियाँ और कड़ियाँ तराश रहा था। उसके द्वारा तराशी जा रही घंटियों और कड़ियों का चित्र अपनी कॉपी में बनाओ। तुम्हें क्या कोई खास इमारत याद आ रही है जिसमें नक्काशी की गई हो? संभव हो तो उसकी तस्वीर चिपकाओ।
आना जाना।
केशव के पिता गुजरात से आगरा आकर बस गए थे। हो सकता है तुम या तुम्हारे कुछ साथियों के माता-पिता भी कहीं और से यहाँ आकर बस गए हों। बातचीत करके पता लगाओ कि ऐसा करने के क्या कारण होते हैं।
कहानी से।
तीन, अकबर को पहरेदार की दखलंदाजी अच्छी क्यों नहीं लगी?
चार,
लगता है कोई बहुत बड़ा आदमी है।
यहाँ पर बड़े आदमी से केशव का क्या मतलब है?
पाँच, खरगोश किसी कातर आँखें। पशु पक्षियों से तुलना करते हुए और भी बहुत सी बातें कही जाती हैं, जैसे हिरण जैसी चाल। ऐसे ही कुछ उदाहरण तुम भी बताओ।
छह, अकबर ने जब नक्काशी सीखना चाहा तो केशव ने उन्हें संदेह भरी नज़रों से क्यों देखा?
सात, केशव दस साल का है। क्या उसकी उम्र के बच्चों का इस तरह के काम से जुड़ना ठीक है? अपने उत्तर के कारण ज़रूर बताओ।
आठ,
केशव बार बार सबको सुनाता।
केशव सबसे क्या कहता होगा? कल्पना करके केशव के शब्दों में लिखो।
पृष्ठ संख्या चालीस। शब्दों की निराली दुनिया।
एक, क, नक्काशी जैसे किसी एक काम को चुनो, बढ़ईगिरी, मिस्त्री इत्यादि, जिसमें औजारों का इस्तेमाल होता है। उन खास औजारों के नाम और काम पता करके लिखो।
ख, छेनी, हथौड़ा, तराशना, किरचें, ये सब पत्थर के काम से जुड़े हुए शब्द हैं। लकड़ी के दुकानदार और बढ़ई से बात करके लकड़ी के काम से जुड़े शब्द इकट्ठे करो और कक्षा में उन पर सामूहिक रूप से बातचीत करो। कुछ शब्द हम यहाँ दे रहे हैं।
आरी,
रंदा, प्लाई,
बुरादा, सूत।
ग। हो सकता है कि तुम्हारे इलाके में इन चीज़ों और कामों के लिए कुछ अलग किस्म के शब्द इस्तेमाल होते हों। उन पर भी बातचीत करो।
दो, कटाव शब्द कट क्रिया से पैदा हुआ है। यहाँ हम कुछ संज्ञाएँ बता रहे हैं। ये बताइए कि ये संज्ञाएँ किन क्रियाओं से बनी हैं। इन संज्ञाओं का अर्थ समझें और वाक्य में प्रयोग करें।
चुनाव,
पड़ाव,
बहाव।
लगाओ।
तीन। लड़के ने जल्दी जल्दी कोई प्रार्थना बुदबुदाई।
रेखांकित शब्द बुदबुदाई और अब बताए जा रहे शब्दों में क्या अंतर है?
वाक्य बनाकर अंतर स्पष्ट करो।
फुसफुसाना,
बड़बड़ाना।
भुनभुनाना।
चार,
बेवकूफ़ खड़ा हो। हुजूर आला के सामने बैठने की जुर्रत कैसे की तूने? झुककर इन्हें सलाम कर।
महल के पहरेदार ने केशव से यह इसीलिए कहा क्योंकि
क। बादशाह के सामने बैठे रहना उनका अपमान करने जैसा है।
ख, पहरेदार यह कहकर अपनी वफादारी दिखाना चाहता था।
ग। पहरेदार को बादशाह के आने का पता नहीं चला, इसलिए वो घबरा गया था।
घ, बादशाह का केशव से बात करना पहरेदार को अच्छा नहीं लगा।
इसी के साथ रिमझिम इसी के साथ रिमझिम भाग पाँच का यह पाठ यहाँ समाप्त हुआ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.